नमस्कार मैं रूपेश आप सभी कर स्वागत करता हूं आपके इस यूटूब चैनल पर आप सभी के लिए बहुत ही पाजेटिव निज लेकर आया हूं व्यापम में बहुत ही बड़ा बदलाओ किया है और आपके लिए अच्छा मौका दिया गया है बहुत ही सुनारा आउसार है जिन्हों ने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है जल्द ही सस्क्राइब कर ले आगे मैं व्यापम में बहुत ही बड़ी बदलाओ के बारे में बताने जा रहा हूं व्यापम में जो सायक सम परिक्षक, जेश्ट सम परिक्षक की रिती थी, जो आनलाइन की है, उसे तीन दिनों के लिए बढ़ा दिया गया है, बहुत ही खुसी की बात है, जिन्होंने अभी तक फार्म नहीं भरा है, वो जल्दी फार्म भर ले, ओके, चलिए आपको इन सारी डिटेल की जनकारी बता देता हूं, जो लोग फार्म नहीं भरे हैं, वो आजी फार्म भरना चालू कर दे, वरना फिर से साइड में दिक्कत हो जाएगी, स्टार्ट करते हैं, जेश्ट सम परिक्षक सायक सम परिक्षक भरती परिक्षक यम सायक परुज्यां छेत्रपाल भ दिनांग 25-7-2021 के प्रस्ताव पर जेश्ट सम परिक्षक यम सायक सम परिक्षक भरती परिक्षक 2021 की तथा प्रबंधन या प्रबंध संचालक 36 गराज 1 विकास निगम लिमिटेड रैपूर 36 गर कर दिया गया है, दिनांग 17-5-2021 के प्रस्ताव पर सायक परुज्यां छेत्र परिक्षक है, इसी कारण परिक्षार्थियों के हित का ध्यान में रखते हुए उपरोग्त भरती परिक्षक यम सायक सम परिक्षक और सायक परुज्या छेत्रफान आनलाइन आविदन की तिथी 23.11.2021 से 25.11.2021 तक आज से यानि की आनलाइन आविदन की तिथी है 23.9.2021 से 25.21 तक तुटी में सुधार के लिए तिथी दिया गया है 26.28.2021 तक परिछा की तिथी हम समय की बात करते हैं तो 2.01.2022 को दिन रवी वार प्रथम पाली में सुभा 9 वज़े से 12 वज़े तक साहक परुजना 6 तरपाल के लिए दिया गया है 2.01.2022 रवी वार दूती पाली में 2 वज़े से स्टार्ट होगा दोस्तों दोपहर 2 वज़े से 5 वज़े के 15 मिनट पर यह व्यापाम की बहुती महत्वण अपडेट था जैसे की कुछ व्यापाम से अपडेट आता है इनके बारे में जरूर बताऊंगा सबसे पहले वीडियो को सस्क्राइब जरूर करें अगर विकेंस्टी के बारे में कुछ अपडेट होता है या उनकी जानकारी के लिए कु